Hello everyone, this is Asif Taj और इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरह से अपने मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर Flutter की ऐप को कनेक्ट कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट, सॉरी अपनी Flutter ऐप को कनेक्ट कर सकते हैं अपने firebase प्रोजेक्ट के साथ यूजिंग firebase की cli, Flutter Firebase की cli, ठीक है। So without any further wasting of time, so let's start. And यहाँ पर आप आ जाएं console dot firebase dot google dot com और यहाँ पर आपको इस तरह से कुछ नज़र आएगा ऐड प्रोजेक्ट। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपने अपने प्रोजेक्ट का नेम देना है, जिस तरह आसिफ ताज मैंने ये नेम दे दिया, ठीक है, टी ए जे। एंड then आप इसके ऊपर कंटिन्यू कर देंगे। जब ये कंटिन्यू कर देंगे या ये एक मिनट का टाइम लेगा एंड आपके लिए प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। अब मैं क्योंकि ऑलरेडी प्रोजेक्ट क्रिएट कर चुका हूँ, या लेट से मैं आपके लिए कर चलें कर देता हूँ, लेट से आसिफ ताज, ओके, एंड यहाँ पर हम इसको कंटिन्यू कर देते हैं। कंटिन्यू करने के बाद इसको आप कंटिन्यू करेंगे और यहाँ से अपना अकाउंट चूज़ कर लेंगे, ठीक है, एंड इसको आप कंटिन्यू कर देंगे। सो ये अगेन जिस तरह मैंने कहा था कि ये एक से एक से एक, एक मिनट लेता है, ठीक है, depending upon your internet speed, but हम लोग टाइम के सो कंटिन्यू कंटिन्यू करने के बाद आप अपने इस तरह से प्रोजेक्ट के इनसाइड आ जाएंगे। आप यहाँ पे देखें iOS ऐप है, android ऐप है, एंड then web app है, यूनिटी ऐप है, एंड हमने यहाँ से Flutter को सेलेक्ट कर लेना है। जब आप Flutter पर सेलेक्ट करेंगे तो या ये ऑप्शन आपके पास आ जाएंगे, ठीक है, एंड this, um, it says कि the easiest way to get started to use Flutter CLI, ठीक है। आप इसके ऊपर क्लिक करें firebase CLI and आप यहाँ पर आ जाएंगे। ओके, इस लिंक पर आ जाने के बाद आप यहाँ पर देखें window operating system, Mac and Linux लिखा हुआ है, तो आपने मैक चूज़ कर लेना है। एंड मैक में आप देखें यहाँ पर एक हमारे पास तीन ऑप्शन है, one is automatic install script, okay, so इसमें यह है कि आपने सिंगल कमांड रन करनी है एंड मेक मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर, ठीक है, वो आपको यहाँ पे नीचे गिवन है एंड ये आपके लिए सारी कॉन्फ़िगरेशन खुद कर देगा। सेकंड जो ये है स्टैंड अलोन बाइनरी, ये कोई भी नहीं करता, मोस्टली लोग या तो ये यूज़ करते हैं या एन पी एम यूज़ करते हैं, ठीक है। N P M is node package manager. So इसके लिए क्या होता है कि आपने पहले नोड जे एस इंस्टॉल करना होता है एंड अगर आपके पास इंस्टॉल नहीं है, ठीक है, सो एंड then आपने ये कमांड रन करनी होती है, नीचे यहाँ पर गिवन है, ठीक है, नीचे यहाँ पर ये देखें एन पी एम की कमांड गिवन है, ओके, आपने ये रन करनी होती है। बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर हैं तो आप ये automatic to install the Firebase CLI using the automatic install script, ठीक है, आप इसको कम, इस कमांड को रन करें, because N P M का प्रॉब्लम ये है this one, ठीक है, अगर आप ये रन करते हैं तो इसमें आपके पास परमिशन मैनेजर्स के इशूज़ आ सकते हैं एंड उनको इटसेल्फ सॉल्व करना आपके लिए डिफिकल्ट हो सकता है अगर आप बिगिनर हैं। इवन कि आप एक्सपर्ट भी हैं तो sometimes it's really hectic job to solve it. So मैं यहाँ पर जाऊँगा ऑटो इंस्टॉल स्क्रिप्ट, ओके। मैं आपको बैकग्राउंड हिस्ट्री इसलिए देता हूँ, अगर मैं आपको नाम बताऊँ और ये सारे स्टेप बता दूँ ना तब भी आप कर सकते हैं, बट बीइंग अ डेवलपर आपको आइडिया होना चाहिए कि व्हाट्स एग्जैक्टली हैपनिंग एंड इनका पर्पस क्या है, ठीक है। इसकी सारी डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आपके पास लिखी है, आप ये रीड भी कर सकते हैं। Then आपने जाना है टर्मिनल में, ओके, और यहाँ पर मैं लिखूंगा क्लियर, ओके, एंड आपने इस कमांड को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब मैंने जब इस कमांड को यहाँ पे पेस्ट किया था पहले तो मेरे पास आ, मैंने ये पहले इंस्टॉल कर लिया था कर लिया था, ठीक है। अगर आप इस कमांड को रन करेंगे तो it will take at least five to ten minutes depending upon your internet speed, okay, and ये आपके पास यहाँ पर सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा।
जब आपके पास सक्सेसफुल इंस्टॉल हो जाएगा, आपको कैसे आइडिया होगा कि इंस्टॉल हो चुका है? देन आपने क्या करना है, आपने नीचे आना है और आपने ये वाली कमांड कॉपी करनी है firebase login, okay, and आपने इसको पेस्ट कर देना है। जब आप इसको पेस्ट करेंगे, ओके, तो यहाँ पर देखेंगे आपको कह रहा है allow Firebase to collect C L I and emulator, okay, usage and error reporting information. So यहाँ पर आपने वाई प्रेस करना है, यस एंड इंटर प्रेस कर देना है। जब आप इंटर प्रेस करेंगे तो ये आपको कुछ इस तरह के उस पर लेके आ जाएगा, ठीक है। ये लिंक आपके लिए ओपन कर देगा। सो मैं क्योंकि क्रोम ब्राउज़र में, अम, चीज़ों को रन कर रहा हूँ तो मैं यहाँ से लिंक कॉपी करके यहाँ पे अपने क्रोम ब्राउज़र में पेस्ट कर दूँगा। एंड जब मैं इसको पेस्ट करूँगा तो यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन आ गया, मैं इसको चूज़ कर लूँगा, ओके। एंड यहाँ पर देखेंगे जब हमने चूज़ किया तो ये आपको, ये आपसे सारी इन्फॉर्मेशन मांग रहा है, आप इसको रीड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आपने इसको अलाउ कर देना है, ओके। जब आप अलाउ कर देंगे तो wow, fire firebase C L I login successful, आपके पास C L I login successful हो चुका है, ठीक है। अब नेक्स्ट काम आपने क्या करना है, आपने जाना है अपने दोबारा प्रोजेक्ट के ऊपर और यहाँ से आपने नेक्स्ट, अम, अम, क्लिक करना है, ठीक है। जब आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर देखें dart pub global activate firebase C L I, आप इसको कॉपी करें, ओके, एंड आप इसको टर्मिनल में पेस्ट करते हैं यहाँ पर, okay. So it will take again bunch of time, okay, थोड़ा सा ये टाइम लेगा, बट आपके लिए देखें यहाँ पर सारी चीज़ें ये सक्सेसफुली एग्जीक्यूट कर दिया है, ओके। सो हमारी कमांड जो है वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुकी है। यहाँ पर देखें आपके पास ये जो flutter fire है वो ग्लोबल flutter fire वो एक्टिवेट हो चुकी है। अम, टर्मिनल कहाँ चला गया, यहाँ पे देख सकते हैं एक्टिवेटेड 0.2.7। आपके पास में भी जब भी आप इस वीडियो को देखें तो आपके पास लेटेस्ट इंस्टॉल हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप ये एक वार्निंग आई इसको हम फिक्स करेंगे, अगर आप इसके बगैर भी नेक्स्ट स्टेप को नेक्स्ट स्टेप के ऊपर जाते हैं तो आपके पास स्टिल ये वर्क करेगा, ठीक है। आपने क्या करना है, आ, आ, स्टिल ये आपके लिए वर्क करेगा, बट मैं आपको ये फिक्स कर देता हूँ बिकॉज मे भी हो सकता है फ्यूचर में आपको कहीं ना कहीं पे ये प्रॉब्लम आए, ठीक है। ये आपको कह रहा है कि ये जो आपने यहाँ पर एक्टिवेट की है ना, ठीक है, उससे पहले जो हमने firebase की cli वगैरह पे, उम, अ, जो हमने ग्लोबल कमांड्स रन की थी, ठीक है, वहाँ से कोई ना कोई पाथ में भी मिसिंग हो या कुछ इंटरनल सेटिंग्स में ये वाला पाथ है हमने ऐड करना है, ठीक है। ये, उम, पब कैशे का जो हमारे पास कैशे बनती है ना पब की, ठीक है, अ, pub dot, अ, पब डॉट डेव या की जो पैकेजेस होते हैं उनकी जो कैशे बनती है, ठीक है, सो उसका ये पाथ है और उसको हम हमने ऐड करना है, ठीक है। तो यार ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, आपको बता भी रहा है कि आपने dot B A S H R C आपके पास जो भी प्रोफाइल है जिस नाम से आपने प्रोफाइल बनाई थी वो आपने ओपन कर लेनी है एंड इस पाथ को ऐड कर देना है, ठीक है। पहले मैं आपको ये बता दूँ, अगर आपने Flutter इंस्टॉल किया तो आपने Flutter का पाथ ऐड किया था, याद करें, सो आपके पास इस तरह की, अम, फाइल्स होंगी, ठीक है। सो मोस्ट ऑफ कंप्यूटर्स पे आपके पास सिंपली ये वाली फाइल होती है विम, आप सिंपली इस कमांड को लिखें विम और इस फाइल को आप ओपन करें शिफ्ट और 1 के साथ ये वाला साइन आ जाएगा, देन आपने space dot and Z, okay, Z S H R C, आपने इस फाइल को ओपन कर लेना है, ठीक है। जब आप इसको फाइल को ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखें आपका Flutter का पाथ भी ऐड है, ये देख रहे हैं जहाँ पे आपने Flutter इंस्टॉल की थी। देन आपने आई प्रेस करना है, आई मीन्स इंसर्ट, ओके। वो, वो वाला पाथ मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया था, ओके, सो मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, ये देखें, ठीक है, यहाँ पर देन ये पेस्ट कर दिया। देन आपने स्केप प्रेस करना है, स्केप, एंड देन आपने shift, okay, sorry, space, and then आपने, um, स्केप प्रेस करना है, एंड देन आपने शिफ्ट colon sign W Q and question mark, ठीक है, सॉरी ये नॉट का साइन। देन आप इंटर करेंगे एंड आप इससे बाहर आ जाएंगे। हो सकता है आपके, आपके कंप्यूटर के ऊपर कुछ और नाम से भी फाइल्स बनी हुई हैं, जिस तरह मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, vim okay dot bash underscore profile. So मेरे पास ये भी बनी हुई है, ठीक है। सो यहाँ पर भी देखें, ये मैंने इसी तरह से ऐड किया, आई प्रेस किया और यहाँ पर, um, ये इसको इंसर्ट कर दिया एंड देन आप मैंने स्केप प्रेस किया, स्केप के बाद मैंने not W Q, sorry colon W Q and not का साइन, ठीक है, ये प्रेस किया। अब आपने क्या करना है, आपने सिंपली इस, um, ये जो आपका टर्मिनल है आपने इसको क्लोज कर देना है, ठीक है। इसको क्लोज कर दिया एंड देन आपने इसको अगेन ओपन करना है टर्मिनल। ओके, टर्मिनल में ओपन करने के बाद आपने इस कमांड को अगेन कॉपी करना है एंड यहाँ पे पेस्ट कर देना है। बट अब आपने एक्टिवेट की जगह आपने यहाँ पर डीएक्टिवेट करना है बिकॉज हम ऑलरेडी एक्टिवेट कर चुके हैं, ठीक है। अब मैं डीएक्टिवेट इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज, um, हमने अभी नए पाथ ऐड किए हैं, ठीक है। सो हम इसको दोबारा से रन करेंगे, ठीक है। ये हमने डीएक्टिवेट कर दिया, अब हम इस, इस कमांड को कॉपी करेंगे और यहाँ पे रन कर देंगे, ठीक है। दोबारा से जब हम रन करेंगे तो हमारे पास जो वार्निंग आई थी पहले वो अभी रिमूव हो चुकी होगी। देखिए यहाँ पर आपके पास कोई वार्निंग नहीं आई, ठीक है। मैं अगेन रिपीट कर दूँ कि आप इसके बगैर भी इंटीग्रेट कर सकते थे, ठीक है। अब हमारे पास जो, उम, Flutter fire है ग्लोबली वो एक्टिवेट हो चुकी है। अब हम जाएंगे नेक्स्ट स्टेप के ऊपर, ये मेक श्योर करें कि ये कमांड सेम हो, ठीक है। अब इसके लिए आपने क्या करना है, आपने Flutter का प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। Flutter का प्रोजेक्ट क्रिएट करने के बाद आपने, जो कि मैं ऑलरेडी क्रिएट कर चुका हूँ, मैं यहाँ पे जस्ट ओपन करूँगा, ठीक है। अब आपने उसके रूट फोल्डर प्रोजेक्ट पे जाना है, ठीक है। ये देखें iOS firebase CLI, यहाँ पर देखें ये रूट आपका जो फोल्डर का प्रोजेक्ट है ना, ठीक है, यहाँ पर देखें मैं आसिफ ताज, ठीक है, और यहाँ पर ये मेरा फोल्डर है। सो आपने रूट फोल्डर में यानी कि यहाँ पर, ठीक है, आना है और यहाँ पे आपने इस कमांड को रन करना है, ठीक है। जब आप इसको कमांड को रन करेंगे तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा अ, आपके पास जो डिटेल्स हैं वो फैच करने के लिए, ठीक है। एक चीज़ मैं यहाँ पे भूल गया हूँ और वो ये कि लेट से अगर आप अपने, अ, देख, देखना चाहते हैं, ठीक है, कि आपने कितने प्रोजेक्ट्स बनाए हुए हैं, सो आप यहाँ पर आ जाएँ और यहाँ पर, अ, नीचे आ जाएं, नीचे आ जाएं, नीचे आ जाएं, ठीक है। ये देखें ये कमांड है firebase प्रोजेक्ट लिस्ट। सो यहाँ, यहाँ से आप इसको टर्मिनल में अगर आप पेस्ट करेंगे ना, ठीक है, नीचे आ जाएं, यहाँ पे आप पेस्ट करेंगे तो ये आपके लिए वो तमाम प्रोजेक्ट भी लिस्ट कर देगा, जो कि याद हो अभी तो इस, थोड़ी देर पहले हमने अपना अकाउंट लॉगिन किया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखें आसिफ ताज, ये वो app testing C L I, testing C L I, so ये वाला प्रोजेक्ट हमने क्रिएट किया था, ये वाला प्रोजेक्ट आपके पास यहाँ पर आ भी चुका है, ठीक है। सो इस कमांड से आप देख सकते हैं कि आपकी cli ऑलरेडी, um, एक्टिवेट हो चुकी है, सब कुछ हो चुका है, ठीक है, लॉगिन हो चुका है और यहाँ से आप अपने प्रोजेक्ट्स भी देख सकते हैं। अगर हम अपने अभी प्रोजेक्ट पे जाएँ, android स्टूडियो पे जाएँ, तो यहाँ पर देखें आपके पास ये सारे प्लेटफॉर्म्स आ चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप, um, देखें मैंने iOS, um, ये आप up and down arrow key press करें, मैक ओ एस, android ओ एस, ठीक है। यहाँ से जिस प्रोजेक्ट के लिए आप अपनी सेटिंग्स को नहीं ऐड करना चाहते, ठीक है, सो आप उसके ऊपर आ जाएं, उस पर स्पेस प्रेस करें तो ये नहीं सेलेक्ट करेगा, ठीक है।
बट मैं चाहता हूँ सबके लिए, तो मैं क्या करूँगा, सब के सबको रहने दूंगा और यहाँ पर इंटर प्रेस कर दूंगा। जैसे ही मैं इंटर प्रेस कर दूंगा तो it will take hardly thirty seconds और आपके लिए ये firebase की cli को ऐड कर देगा, ठीक है। अब ऐड जब यहाँ पर वेट करते हैं ये हो जाए। ओके, सो यहाँ पर देखें जब हमने कमांड रन की तो ये पहले चेक करता है क्या ये ऑलरेडी पैकेज एग्जिस्ट करता है, नहीं एग्जिस्ट करता तो वो आपके लिए फिर यहाँ से इसको दोबारा से आपके android के लिए इसने प्रोजेक्ट क्रिएट कर दिया, ठीक है, iOS के लिए, web and Mac operating system के लिए। एंड अगर आप चाहते हैं कि क्या आप देखना चाहते हैं कि क्या आपकी एप्लीकेशंस वाकई में ही ऐड हुई हैं, ठीक है, तो पहले हम android को वेरीफाई कर लेते हैं। android के देखें लास्ट में है एफ डी सी ज़ीरो, ठीक है, तो यहाँ पर आप आ जाएँ अपने android के फोल्डर में, ऐप ऐप में ये देखें गूगल सर्विसेज की फ़ाइल ऐड हो चुकी है। यहाँ पर देखें आपके पास जो मोबाइल एस डी की ऐप आईडी है वो एफ डी सी ज़ीरो, ठीक है, इट मीन्स के आपके पास ऐड हो चुकी है। सिमिलरली अगर आप iOS की देखना चाहते हैं, ठीक है, तो आप iOS के फोल्डर में जाएंगे, ओके, एंड यहाँ पर देखें ऐप I D dot JSON, तो यहाँ पर आपको आपकी जो फाइल यहाँ से जनरेट हुई है iOS के लिए, iOS के लिए कौन सी है, ये देखें ये आपके पास ये one nine four seven four जो भी है टू एट वन, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप इसे वेरीफाई कर सकते हैं। तो दिस विल इंडिकेट कि आपके जो पैकेजेस, जो आपकी फाइल्स हैं वो ऐड हो चुकी हैं। बट अभी यहाँ पर एक प्रॉब्लम है और वो एरर भी आपके पास आ रहा होगा, हम उसको पहले फिक्स कर लेते हैं। उसको फिक्स करने के लिए आपने क्या करना है, pubspec डॉट यामल फाइल में आना है, ओके, और यहाँ पर आपने इसको, यहाँ पर आपने firebase कोर का पैकेज ऐड कर, कर लेना है, ठीक है। firebase कोर का पैकेज आप ऐड करेंगे और वापस अपने प्रोजेक्ट पर जाएँ, यहाँ पर आप नेक्स्ट, ओके, नेक्स्ट, एंड यहाँ पर देखिए आपको ये कोड भी बता रहा है, ठीक है। सो आपने पहले क्या करना है, आपने इसको कॉपी कर लेना है, ओके, यहाँ से, एंड पब गेट के ऊपर क्लिक कर लें ताकि आपने जो पैकेज ऐड किया है ये आपके पास आपकी प्रोजेक्ट के ऊपर ऐड हो जाए। ऐड होने के बाद आपने यहाँ पर आके इस कोड को यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। ये बेसिकली आपने firebase कोर इंपोर्ट कर ली है, ओके, एंड देन आपने नेक्स्ट काम क्या करना है, ये वाला कोड आपने यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। जब आप पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर आपके पास अवेट का कीवर्ड यूज़ हो रहा है, सो आपने यहाँ पर एसिंक इसके साथ कर लेना है, ठीक है। फ्यूचर फंक्शंस हैं, सो बेसिकली फ्यूचर फंक्शन में जब भी अवेट का कीवर्ड आता है तो आपने उसको एसिंक मेथड में कन्वर्ट करना है ताकि वो वेट करे, ठीक है। सो देन आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर जो विजेट बाइंडिंग है आपने वो यूज़ करनी है, ठीक है। Flutter विजेट देखें ये, ठीक है, एंड देन आप गेट इंश्योर इनिशियलाइजेशन, सो आपने इसको कर लिया, ठीक है। देन आप अगेन गेट डिपेंडेंसीज कर लें, एंड देन आपके पास यहाँ पर देखें जितने भी एरर्स हैं वो रिमूव हो गए हैं। आप अब क्या करें, आपके पास सब कुछ सेटिंग्स हो गई हैं, आप जस्ट इसको ओपन करें अपने इम्यूलेटर को, एंड जब आपका इम्यूलेटर यहाँ पर ऑन ओपन हो जाए तो आप इसको रन कर लें, ठीक है। आप इसको सारे प्लेटफॉर्म्स के लिए रन कर लें, आपके पास ये डेफिनेटली वर्क करेगा। ओके गाइस, प्रोजेक्ट रन हो चुका है देखें, और मैंने इसको iOS android पे भी रन कर लिया अपनी लोकल मशीन के ऊपर, सो वहाँ पर भी काम कर रहा है, एंड दैट्स इट. सो ये बहुत सिंपल सा प्रोसेस था। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरा व्हाट्सएप का चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर सकते हैं, linkedin पे फॉलो कर सकते हैं, Instagram पे भी, कहीं पे भी मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, मेरे Facebook का ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much for watching this and I will see you in the next one.